Again welcome student on my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आ, आगे का जो चैप्टर है उसी को बनाने वाले हैं। और लास्ट वीडियो में हमने MEANAGEMENT के कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर नेचर कहें और उसका इंपॉर्टेंस ये दोनों किए थे। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि MEANAGEMENT क्यों MEANAGEMENT को साइंस भी कहा जाता है, आर्ट्स भी कहा जाता है और प्रोफेशन भी कहा जाता है। तो सबसे पहले टॉपिक, इसके अंदर भी एक टॉपिक आता है MEANAGEMENT एज ए साइंस। देखो साइंस एक सिस्टमेटिक और स्पेशलाइज्ड नॉलेज है, ठीक है, एक सिस्टमेटिक ढंग से चलता है और एक खुद का नॉलेज है, एक अलग फील्ड का नॉलेज है, स्पेशलाइज। साइंस एक सब्जेक्ट है जिसके अंदर कुछ रूल्स होते हैं, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं और ये हमें पता होता है कि साइंस में इस कारण से ये इफेक्ट पड़ रहा है। कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप भी होता है साइंस के अंदर। सेम, सेम वैसे ही MEANAGEMENT के अंदर भी साइंस से कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। MEANAGEMENT भी एक खुद का एक नॉलेज है, एक खुद का स्पेशलाइज नॉलेज लेना पड़ता है। यूनिवर्सलिटी है। देखो साइंस है ना, एक बार अगर कोई साइंस में कोई चीज़ हो गई तो वो पूरे यूनिवर्स में वही मानी जाती है, फिर वो नहीं कि इस जगह के लिए वो एप्लीकेबल नहीं होगा, यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगा, नहीं। साइंस की हर एक चीज़ हर जगह एप्लीकेबल होती है। सेम MEANAGEMENT, MEANAGEMENT भी यूनिवर्सलिटी मतलब हर जगह एप्लीकेबल होता है। इसके अंदर भी कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है, हमें पता होता है हम ये करेंगे तो ये होगा, ठीक है। MEANAGEMENT किसके ऊपर बेस होता है? जो पुराने फैक्ट्स होते हैं हम उसको कलेक्ट करते हैं और उसके हिसाब से ऊपर हम चलते हैं, उसको एनालिसिस करते हैं। एक एक्सपेरिमेंट होता है, ठीक है, MEANAGEMENT के अंदर। जैसे साइंस के खुद के प्रिंसिपल्स हैं, वैसे MEANAGEMENT के भी प्रिंसिपल्स हैं। मैंने कहा था ना, प्रिंसिपल ऑफ MEANAGEMENT आप सेकंड चैप्टर में पढ़ोगे। तो इसीलिए MEANAGEMENT क्या है? MEANAGEMENT भी एक साइंस ही है। MEANAGEMENT भी कुछ रूल्स, कुछ प्रिंसिपल्स के ऊपर ही चलता है। डॉक्टर जॉर्ज आर टेरी बोल रहे हैं कि साइंस क्या बताता है? साइंस एक नॉर्मल एक इंसान को ना कुछ नई चीज़ें जानने के लिए टीच करता है साइंस। जो चीज़ें याद है ना, हम पहले बहुत सारी चीज़ों को ना, अ, जादू मान लेते थे, बट बाद में हमें पता चला कि, अ, वो जादू नहीं होते, वो एक साइंस का एक कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है। तो साइंस क्या बताता है? साइंस एक इंसान को जागरूक कराता है, उसको कोई चीज़ को जानने की शक्ति देता है। Now MEANAGEMENT as a art, ये तो हमने पहले से देखा है कि MEANAGEMENT आर्ट क्यों होता है। देखो अगर बात करें हम आर्ट की, तो आर्ट का मतलब क्या होता है? आपके अंदर कोई स्किल होना या फिर कोई फील्ड में एक्सपर्टीज होना। बट ये स्किल को इम्प्लीमेंट कैसे करें, इसके लिए आपको कुछ ना कुछ तो नॉलेज होना चाहिए। थियोरेटिकल नॉलेज मतलब कुछ तो कुछ थियरी में नॉलेज होना चाहिए कि नहीं। अब देखो ध्यान देना, अब चलो ठीक है, हाँ मेरे पास स्किल भी है, मेरे पास अच्छा खासा मैं सोच भी सकता हूँ दूर तक, क्लेवरनेस भी मेरे अंदर है, ये सब तो ठीक है, हाँ। और मेरे पास नॉलेज भी बहुत सारा है, थियोरेटिकल नॉलेज भी बहुत सारा है मेरे पास, लेकिन क्या वो काफ़ी है MANAGEMENT के लिए? अगर मेरे पास जो स्किल है, जो नॉलेज है, जो क्लेवरनेस है, जो इंसाइटनेस है, अगर मैं उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाऊँ तो फिर MANAGEMENT का फिर क्या ही मतलब हो गया मेरे इतने सारे नॉलेज का। तो आपके पास खाली नॉलेज होना वो बड़ी बात नहीं है, उस नॉलेज को आप इम्प्लीमेंट कैसे करोगे, काम कैसे करवाओगे लोगों से, उसको असलियत में जो चीज़ आपके पास थियोरेटिकल है उसको प्रैक्टिकल कैसे करोगे, वो होता है आपका कला, वो होता है आर्ट। अगर वो आपके पास नहीं होगा तो आप MANAGEMENT नहीं कर पाओगे। लिखा ही है for this implementation of the knowledge technical art आपके पास ज़रूरी होना चाहिए। अगर आपके पास टेक्निकल आर्ट नहीं है, आपके पास बहुत नॉलेज है बट आपके पास वो आर्ट ही नहीं है कि उसको इंप्लीमेंट कैसे करे, तो फिर आप कोई काम के नहीं हो फिर तो, ठीक है। और MANAGEMENT ही क्या करता है, MANAGEMENT का मतलब ही होता है कि स्किल, जो प्रोफिशिएंसी है, जो स्किल है उसको इंप्लीमेंट करना और समय पड़ने पर उसको चेंज भी करना। डॉक्टर जॉर्ज आर टेरी यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, आर्ट क्या बताता है, आर्ट बताता है कि एक किसी भी एक इंसान को आर्ट क्या बताता है कि कैसे करना है, वो काम कैसे करना है, ये आर्ट बताता है, कला, ठीक है। बाद में यहीं पे लिखा हुआ है कि MANAGEMENT नहीं साइंस है नहीं आर्ट है, बट एक स्वीट कॉम्बिनेशन है दोनों का। मतलब आप ये बोल सकते हो कि आर्ट साइंस तो है लेकिन पूरी तरीके से साइंस नहीं है, आर्ट्स तो है बट पूरी तरीके से आर्ट्स नहीं है, बट क्या है, दोनों का एक स्वीट कॉम्बिनेशन है। नाउ नीचे चले, दोनों का क्लियर हो गया। Now MANAGEMENT has a profession, क्या होता है प्रोफेशन, पहले मुझे ये बता दो प्रोफेशन होता क्या है। देखो बच्चा, प्रोफेशन एक ऐसी एक्टिविटी होती है जहाँ पे आपके पास स्पेशलाइज नॉलेज होता है उस फील्ड का, और उसको आपने उसको क्यों यूज़ करते हैं, सोसाइटी के भलाई के लिए यूज़, यूज़ करते हैं उसको, और इन रिटर्न फीस चार्ज करते हैं। जैसे कि डॉक्टर, लॉयर, सीए, इंजीनियर्स, ये क्या हो गए, ये प्रोफेशनल्स हो गए, ठीक है। याद रखना, प्रोफेशन मतलब वो काम जहाँ पे आप एक स्पे-, आप स्पेशलाइज फील्ड में जाके आप लोगों की, लोगों को सर्विस दे रहे हो, उनकी भलाई कर रहे हो, इन रिटर्न आप फीस चार्ज करते हो, उसको बोलते हैं प्रोफेशन। और जो लोग उसके अंदर होते हैं उनको बोलते हैं प्रोफेशनल, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है प्रोफेशन के, ये, अ, क्वेश्चन है 3 मार्क्स का, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको प्रोफेशनल होने के लिए क्या चीज़ों की ज़रूरत है। First of all requirement of the specialised knowledge, ये तो सबको पता है कि नेचर जो है प्रोफेशन का वो यही बोलता है कि आप जो फील्ड में जा रहे हो उसका स्पेशलाइज्ड नॉलेज होना चाहिए आपके पास, ठीक है। जैसे अगर आप लॉयर बन रहे हो तो आपको, आपके पास एलएलबी की डिग्री होनी चाहिए, और अगर आप डॉक्टर बन रहे हो तो या तो फिर एमबीबीएस, एमडी और एमएस की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आप MANAGEMENT की फील्ड में जा रहे हो तो या तो फिर बीबीए, एमबीए, ये सब की डिग्री होनी चाहिए। समझ में आ रहा है? बीबीए, एमबीए की डिग्री होगी तो आप ये जान सकते हैं कि हाँ आपने इस मैनेजमेंट का स्पेशलाइज नॉलेज कंप्लीट किया है। डॉक्टर ये सब डिग्री होगी तो आप जा, लोग जानेंगे कि हाँ आप डॉक्टर की डिग्री क्लियर की हो, ठीक है। तो आप जिस भी फील्ड में जा रहे हो ना, उसकी डिग्री आपको लेनी पड़ेगी, उसका स्पेशलाइज नॉलेज आपको गेन करना पड़ेगा। Second thing is increase in knowledge and research, ठीक है। अदर प्रोफेशन की तरह मैनेजमेंट में भी आपको ठीक है, आप, अच्छा ठीक है, आप बन गए, आपने नॉलेज गेन कर लिया, आप मैनेजमेंट के फील्ड में आ गए, बट ये नहीं कि आपने ठीक है कर दिया तो हो गया, नो, आपको अपना एक्सपीरियंस बढ़ाते रहना है, ट्रेनिंग बढ़ाती रहनी है, ठीक है। एक बार आपने कोई चीज़ पढ़ ली, आप उस फील्ड में आ गए, आप, आपको जो करना था कर लिया, नहीं, आप जब मैनेजमेंट की फील्ड में आते हो तो आपने तो जो स्पेशलाइज नॉलेज ये सब गेन तो किया ही होगा, बट उसके बाद भी आपको कंटिन्यूअस रिसर्च करते रहना है, एक्सपीरियंस लेते रहना है, ट्रेनिंग करते रहना है, जिससे आपका नॉलेज और बढ़े। आया समझ में? Now next one is third, professional association. Professional association देखो, हर एक प्रोफेशन का ना एक एसोसिएशन होता है, उस एसोसिएशन के खुद के, अ, अ, वो एसोसिएशन क्या करता है, हर चीज़ वही डिसाइड करता है। वो एजुकेशन भी प्रोवाइड करता है, वो ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करता है, ठीक है, इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे काम करता है। यहाँ पे एग्जांपल भी दिया है, जैसे I I M. I I M क्या है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट। ये क्या करता है, मैनेजमेंट का एजुकेशन प्रोवाइड करता है पूरे इंडिया में। आ रहा है समझ में? तो ये क्या है, प्रोफेशनल एसोसिएशन है। प्रोफेशनल एसोसिएशन का मतलब हर एक प्रोफेशन का एक एसोसिएशन होता है, एक इंस्टीट्यूशन होता है, जो पूरे इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में वही वो एजुकेशन प्रोवाइड करती हैं, वही ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करती हैं, सब कुछ चीज़ वही देखती हैं। आया समझ में? जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया है आई I am का, मैनेजमेंट का। Now fourth one is implementation of code of conduct. क्या होता है code of conduct? Code of implementation of, ये देखो, एक हर एक प्रोफेशनल जो एसोसिएशंस होते हैं उनके खुद के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ रेगुलेशन होते हैं, उसको बोलते हैं कोड ऑफ कंडक्ट, ठीक है। जैसे अगर मैं डॉक्टर हूं तो डॉक्टर के एसोसिएशन का एक रूल बनाया जाता है कि हर एक डॉक्टर को कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं, वो सभी डॉक्टर को फॉलो करने होते हैं। वो जो कोड ऑफ कंडक्ट होता है, वो जो रूल्स और रेगुलेशन होता है, वो सभी को फॉलो करने होते हैं, ठीक है। अभी कुछ जैसे कि डॉक्टर का ये एक रूल रहता है कि आप खुद के ही घर के मेंबर्स को ट्रीट नहीं कर सकते, भले आप डॉक्टर हो, तो ये सभी डॉक्टर को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। आपको जिस भी फील्ड में हो, जिस भी प्रोफेशन में हो, उनके एसोसिएशन द्वारा जो भी कोड ऑफ कंडक्ट है वो सबको कंपलसरी मैंडेटरी फॉलो करना ही पड़ेगा। Now fifth one is moral responsibility. देखो मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई भी प्रोफेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है ये, क्योंकि आप अपने प्रोफेशन पे लॉयल रहो, ठीक है, ये और, और सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करो, सबकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है या जो भी आप सर्विस दे रहे हो वो फुलफिल करो। ये आपको कोई बताने नहीं आएगा, ये आपकी खुद की मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए कि मैं मेरे प्रोफेशन के लिए एकदम लॉयल रहूं।
अगर मैं सी सपोज करो यहाँ पे एग्जांपल दिया, अगर मैं सीए हूँ तो मैं अपने क्लाइंट्स के लिए एकदम लॉयल रहूँ, उनके साथ सारी इन्फॉर्मेशन मैं वहाँ पे डिस्क्लोज करूँ, ठीक है। ये नहीं कि मैं सीए तो हूँ लेकिन मैं क्लाइंट के साथ ही धोखेबाजी कर रहा हूँ, तो ये क्या है, फिर ये मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बन रही आपकी, आपकी खुद की ये मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप सबके साथ लॉयल रहो, आप जिस भी फील्ड में हो उसके लिए आप लॉयल रहो, जितना फीस आपको चार्ज करना है उतना फीस आप चार्ज करो, ओके। तो ये जब अबो कैरेक्टरिस्टिक्स को आप जान गए हो और इसको और अच्छे से पढ़ोगे तो आपको और अच्छे से पता चलेगा कि एक्चुअली प्रोफेशन होता क्या है, ठीक है। और अभी तो पहले तो MANAGEMENT प्रोफेशन के अंदर आता भी नहीं था, अब धीरे धीरे जब इंपॉर्टेंस बढ़ने लगी तो MANAGEMENT भी एक प्रोफेशन बन चुका है। नाउ हम देखेंगे लेवल ऑफ MANAGEMENT। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लेवल ऑफ MANAGEMENT, और ये इससे आप बच नहीं सकते हो, ठीक है। फिर से वही बात आ गई, जब आपका बिजनेस छोटा था तो एक ही ओनर था या बहुत कम लोग थे, तो वो सब कुछ मैनेज करता था। धीरे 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 बिजनेस का लेवल बढ़ते गया, बढ़ते गया, बढ़ते गया, और जब आप बढ़ते गया तो आप, आपको पता चल रहा है कि नहीं भाई अब मेरे से तो इतना मैनेज नहीं होगा। तो फिर आप क्या करोगे, जब आपसे मैनेज नहीं होगा तब आपने क्या किया, delegation of authority and responsibility, लोगों को पावर देना चालू किया। लोगों को बोला कि तो मैं तुम्हें पावर देता हूं कि तुम एम्प्लॉय से ये काम इतने दिन में मुझे करवा के दो, रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने लोगों को बांटना चालू किया, ठीक है। अब ये ऐसे करने से ना हमने ये और देखा कि हमने ना MANAGEMENT का अलग-अलग लेवल बना दिया। जब भी हम लार्ज लेवल कंपनी लेवल पे आए तो हमने अलग-अलग लेवल बना दिया, ठीक है। और फिर कंट्रोल, कोऑर्डिनेशन, ये सब सब देखना था, तो हमने एक लेवल बना दिया और उन तीन लेवल में हमने डिवाइड किया MANAGEMENT को। पहला था टॉप लेवल, दूसरा मिडल लेवल और तीसरा बॉटम लेवल। अब इस फिगर पे आ जाओ आप, जब भी इसका क्वेश्चन आ रहा है, अगर आप फिगर बना रहे हो तो मतलब सामने वाला ये समझ जाएगा कि आप पढ़ने में अच्छे हो, आपने सब कुछ लर्न किया हुआ है, तो ये फिगर देख के ही वो थोड़ा बहुत समझ जाएगा कि फटाफट मार्क्स दे देगा, इतना डीप में चेक नहीं करेगा। सबसे पहले जो टॉप लेवल होता है उसके अंदर कौन-कौन से लोग आते हैं, B O D, board of directors, managing director और जनरल मैनेजर। टॉप लेवल मतलब एकदम हाई लेवल MANAGEMENT पे ये तीन लोग आते हैं। कौन-कौन आता है, B O Ds, managing director, general manager. Now middle level, middle level पे आता है डिपार्टमेंटल हेड्स। देखो हर एक बिजनेस में अलग-अलग डिपार्टमेंट होता है, production department, sales department, purchase department, personnel मतलब एम्प्लॉयज का या एचआर डिपार्टमेंट, ठीक है, फाइनेंस डिपार्टमेंट, ये सब डिपार्टमेंट होते हैं। उनके एक एक हेड होते हैं मेन मेन। जैसे प्रोडक्शन MANAGEMENT को एक मेन हेड, अ, देखेगा, प्रोडक्शन को, सेल्स को एक मेन हेड देखेगा। तो वो जो सारे डिपार्टमेंटल हेड्स हैं वो किसके अंदर आते हैं, मिडल लेवल MANAGEMENT में। और बॉटम मतलब सबसे नीचे कौन-कौन आता है, सुपरवाइजर्स, जॉबर्स, फोरमैन। जॉबर्स फोरमैन मतलब वही एम्प्लॉयज, वर्कर, सुपरवाइजर, ये लोग आते हैं। आया समझ में? नाउ अब हम देखेंगे टॉप लेवल क्या है और टॉप लेवल के फंक्शंस क्या है, ठीक है।
देखो टॉप लेवल सबसे सुप्रीम अथॉरिटी है। सुप्रीम मतलब सबसे ऊपर है, अथॉरिटी है पूरे एंटरप्राइज को मैनेजमेंट करने के लिए। इसके अंदर कौन कौन से लोग आते हैं वो तो हमने देख ही लिया। अब कोई भी इंपॉर्टेंट पॉलिसी डिसीजन होता है, कोई भी रूल्स और रेगुलेशन के रिलेटेड कोई भी डिसीजन होता है बिजनेस के रिलेटेड, तो वो कौन लेता है? टॉप लेवल मैनेजमेंट ही लेती है। इसको टॉप लेवल और हायर लेवल ऑफ मैनेजमेंट भी कहा जाता है। याद रखना, आपको ये जो दो दो बात बोली है ना कि इसको ये भी कहते हैं, तो आपको क्वेश्चन में पूछ लेंगे what is higher level of management, तो आपको पता होना चाहिए कि ये टॉप लेवल का ही दूसरा नाम है। अब क्या क्या काम है, इनका फंक्शंस क्या है वो देख लेते हैं फटाफट। तो देखो, हर एक प्राइमरी और सब्सिडरी ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस को ले डाउन करना। सबसे पहले हर एक बिजनेस का दो ऑब्जेक्टिव जो डिसाइड करते हैं वो टॉप लेवल डिसाइड करते हैं। क्या कि ये प्राइमरी मतलब पहले तो हमें, प्राइमरी का मतलब होता है पहले तो हमें ये वाला ऑब्जेक्टिव अचीव करना है हर महीने प्राइमरी, और सब्सिडरी मतलब मेन ऑब्जेक्टिव जो हमारा साल का है वो हमें ये अचीव करना है। तो ऑब्जेक्टिव कौन डिसाइड करते हैं? जो बिजनेस के जो ऑब्जेक्टिव गोल्स होते हैं वो टॉप लेवल में डिसाइड करते हैं। डायरेक्टर्स जो होते हैं वो ट्रस्टीज ऑफ ट्रस्टी की तरह एक्ट करते हैं। बिजनेस के अंदर जो डायरेक्टर होते हैं वो एज ए ट्रस्टी की तरह एक्ट करते हैं। सेकेंड थर्ड, जब सीईओ और हायर ऑफिसर, देखो टॉप लेवल का क्या क्या काम है, टॉप लेवल सीईओ और हायर ऑफिसर्स को यही लोग सिलेक्ट करते हैं और उनको अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी भी यही लोग, तो ये लोग क्या करते हैं, सीईओ को भी यही लोग सिलेक्ट करते हैं। हायर ऑफिसर की बात आए तो वो भी टॉप लेवल सिलेक्ट करता है और उनको अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी टॉप लेवल देता है। अथॉरिटी मतलब पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जिम्मेदारी। फोर्थ, जो अलग अलग डिपार्टमेंट से लोग जो बजट बनाते हैं उनको सैंक्शन भी यही लोग करते हैं, साइन कर देते हैं और अप्रूव कर देते हैं कि हाँ ये बजट सही है। Fifth, to abide by the law and take care interest of the different stakeholder of the business. Fifth fifth point में ये देखते हैं टॉप लेवल की क्या सारा बिजनेस का जो एक्टिविटी है वो लॉ के हिसाब से चल रहा है कि नहीं, और जो स्टेक होल्डर है, स्टेक होल्डर का मतलब होता है ऐसे लोग जो बिजनेस से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े हैं अपने फ़ायदे के लिए और बिजनेस के भी फ़ायदे के लिए, तो उनका ध्यान रखा जा रहा है कि नहीं, वो भी टॉप लेवल देखती है। ठीक है। सिक्स पॉइंट इज, अगर लॉन्ग टर्म प्लान के लिए कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना होता है तो वो भी टॉप लेवल मैनेजमेंट ही लेती है। ये सब बेसिक पॉइंट है, आप एक बार पढ़ोगे तो आपको तुरंत आ जाएगा। सेवन, अगर कोई भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है बिजनेस के अंदर तो उसको सॉल्व कौन करती है? टॉप लेवल मैनेजमेंट। उस प्रॉब्लम को पहले तो उस प्रॉब्लम को ढूंढती है कि कौन से प्रॉब्लम की वजह से हमारा बिजनेस लैग खा रहा है, उस प्रॉब्लम को ढूंढती है और उसको सॉल्व करती है लीगल लीगली वे में। ठीक है।
हाँ पूरे बिजनेस के लिए प्लानिंग भी यही करती है और उसका इम्प्लीमेंटेशन भी यही करती है और उसको सुपरवाइज भी यही करती है। पहले तो प्लानिंग करेगी, फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन करवाएगी और उसको सुपरवाइज करेगी, देख रेख करेगी, ठीक है। नाइन पॉइंट में आ, जैसे कि कुछ फंक्शंस ये ही करती हैं, जैसे कि प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन, डिविडेंड क्या प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, डिविडेंड कितना देना है, रिजर्व फंड कितना रखना है और री इन्वेस्टमेंट ऑफ प्रॉफिट कितना करना है, ये सब फंक्शंस यही देखती हैं। जैसे कि फिर से नाइन पॉइंट में मैं बता रहा हूँ कि कुछ फंक्शंस है ना टॉप लेवल MANAGEMENT ही देखती है, जैसे कि प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है अगर पार्टनर्स है तो, या फिर प्रॉफिट का कितना हिस्सा हमें डिविडेंड में देना है, या तो प्रॉफिट का कितना हिस्सा हमें रिजर्व करके रखना है, फिर आ, कौन सा प्रॉफिट को कितना हिस्सा प्रॉफिट का हमें वापस से बिजनेस के अंदर एज ए कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना है। पढ़ा था ना इलेवेंथ में प्लगिंग बैक ऑफ प्रॉफिट, वही, ठीक है। और टेंथ वन इज की to analyze the report of the different activities and to give instruction accordingly. Uh, business के अंदर जो भी एक्टिविटी हो रही है उसको एनालाइज करेंगे ये लोग, उसको चेक करेंगे डिटेल में, और उसको अगर कोई चीज़ गलत या सही है तो अपने हिसाब से उसको एडवाइस और उसको इंस्ट्रक्शंस भी देंगे। नाउ मिडल लेवल MANAGEMENT, बात करें मिडल लेवल MANAGEMENT की तो ये तो सबको पता है कि मिडल लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट एक लिंक बनाता है, किससे? टॉप लेवल से और बॉटम लेवल से। मिडल लेवल के अंदर departmental officer, divisional, divisional officers, experts, ये सब आते हैं, ठीक है। और इसको, इसके अंदर सारे ऑफिसर्स ही आते हैं, इस, इसीलिए इसको ऑफिसर्स लेवल ऑफ MANAGEMENT भी कहा जाता है। मिडल लेवल का दूसरा नाम ऑफिसर लेवल ऑफ MANAGEMENT। अब इसके कुछ फंक्शन हैं, क्या करेगा, जो ऊपर से ऑर्डर और इंस्ट्रक्शन आते हैं उसको इंप्लीमेंट कौन कराता है? मिडल लेवल। अब टॉप लेवल ने तो दे दिया, सीईओ ने तो दे दिया, अपना ऑर्डर दे दिया, इंस्ट्रक्शन दे दिया, उसको कौन इंप्लीमेंट करवाएगा? Middle level MANAGEMENT। सेकंड, जो, अ, ये लोग जो, अ, बजट प्रिपेयर करते हैं ना, ये लोग हर एक फील्ड के बजट प्रिपेयर करते हैं और इनको टॉप लेवल को प्रेजेंट करना होता है, ठीक है। ये मिडल लेवल का क्या काम है? हर एक फील्ड का बजट तैयार करना और टैप, टॉप लेवल को टाइम टू टाइम पे उसका बजट उनको प्रेजेंट करना। नाउ थर्ड वन इज, कभी कभार ये लोग भी कुछ, अ, रूल्स और रेगुलेशंस में, अ, ये लोग भी कुछ डिसाइड करते हैं, क्योंकि अगर हमको कोई भी ऑब्जेक्टिव पाना है, एंटरप्राइज का जो ऑब्जेक्टिव उसको अगर पाना है, तो ये कभी कभार कुछ रूल्स और रेगुलेशन को खुद से बनाते हैं, ठीक है। फिर ये हर एक मेथड को देखते हैं, सभी चीज़ों को चेक करते हैं, सभी चीज़ों को देखते हैं कि सही ढंग से चल रही है कि नहीं, जो मेज़र हमने बताया उस हिसाब से चीज़ें चल रही है कि नहीं, और अगर नहीं चल रही है तो उसको ठीक करने का भी काम इन्हीं का होता है, ठीक है।
हर एक डिपार्टमेंट की इफिशियंसी कैसे बढ़ानी है, इफेक्टिवनेस कैसे बढ़ाना है, ये सब भी काम यही लोग करते हैं, ठीक है। एम्प्लॉयज़ को कैसे इंथुजियाज रखना है, मतलब पता है एम्प्लॉयज़ बहुत बार बोरिंग हो जाते हैं। हर एक इंसान जब एक ही काम कर रहा होता है लंबे समय के लिए तो वो बोर हो जाता है। तो कैसे हमें एम्प्लॉयज़ के अंदर एक नई शक्ति डालनी है, उनके साथ कैसे बिहेव करना है ताकि एम्प्लॉयज़ हमेशा इंथुजियाज रहें, काम करने के लिए हमेशा रेडी रहें, ऐसा। और डिपा ये मिडल लेवल को हमेशा सिक्स पॉइंट मिडल लेवल को हमेशा टच में रहना होता है, जो ऑफिसर्स होते हैं उनको हमेशा टच में रहना होता है, उनके कोऑर्डिनेशन में रहना होता है। In short middle level management को हमेशा टॉप लेवल मैनेजमेंट के साथ टच में रहना होता है, ठीक है। और वो हर मिडल लेवल का ये भी काम होता है कि जो फंक्शन हो रहा है ना, सब सारे डिवीज़न में जो सारे डिपार्टमेंट्स हैं उसके अंदर जो भी काम हो रहा है वो सही तरीके से हो रहा नहीं, उसके ऊपर फोकस कौन बना के रखता है, middle level management. Middle level management सारे ही डिपार्टमेंट में जो फंक्शन हो रहा है उसके ऊपर फोकस बना के रखते हैं, उसके ऊपर ध्यान रखते हैं, ठीक है। जो भी डिपार्टमेंट के अंदर काम चल रहा है उसको सुपरवाइज करते हैं, इंफॉर्मेशन लेते हैं, डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं, इंफॉर्मेशन पास करते हैं टॉप लेवल को, ठीक है। क्या क्या करते हैं, सबसे पहले तो जो काम काज चल रहा है ना डिपार्टमेंट्स के अंदर उसको देख रेख करते हैं, उनको इंफॉर्मेशन लेते हैं, डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं और सारी इंफॉर्मेशन टॉप लेवल को देते भी हैं। नाइन्थ, कभी कभार है ना, देखो ज़्यादातर टॉप लेवल इतना ज़्यादा कनेक्ट नहीं होते बिजनेस से, मिडल लेवल ज़्यादा कनेक्ट होते हैं। तो कभी कभार ये मिडल लेवल वाले जो होते हैं वो टॉप लेवल को कोई भी बड़ा पॉलिसी अगर डिसीजन लेना हो, कोई भी बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो पॉलिसी के रिलेटेड, तो वो उसकी हेल्प करते हैं, ठीक है। कौन किसकी हेल्प करता है, मिडल लेवल वाले टॉप लेवल की हेल्प करते हैं। तो बच्चा आज के वीडियो में बस इतना ही। तो आई होप कि आपको ये सब समझ में आया होगा। प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए आपको जो भी चीज़ समझ में आना आए। और आपको अगर सब समझ में आए तो प्लीज़ उसके लिए भी कमेंट कीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि आपको सब समझ में आ रहा है। प्लीज़ बच्चा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Okay, thank you.